टीविय स्कूटी जेस्ट 110 नम्सकार साथियो स्वागत है आप सभी दर्शकों का आज के इस वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप सभी दर्शकों को बताएंगे कि इंडिया में स्कूटर की काफी ज्यादा दिमांड बढ़ चुकी है इंडिया स्क स्कूटर मार्केट में एक से बढ़कर एक नए स्कूटर देखने को मिल रहे हैं अगर आप भी एक नया स्कूटर खरीदने के बारे में प्लान बना रहे हैं लेकिन नए स्कूटर खरीदने के प्ले आपके पास बजट नहीं है तो आपको परेशान होना नहीं है क्योंकि आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी कुशकबरी लेकर आया हूँ जी हाँ दोस्तों अब आप धानसू स्कूटर ले सकते हैं आये जानते हैं स्कूटर के बारे में और यहाँ भी बताएंगे कि आप इसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं और इसमें कौन-कौन से फीचर्स मलिश कितना प्रदान करेगा और इसकी शुरुआती एक्स शोरूम प्राइस कितनी है और आप इसे कम रुपे में कैसे खरीग पाएंगे पूरी जानकारी हम आपको बताएंगे इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंग तक जरूर देखे दोस्तों फीचर्स की अगर बात करें तो इसमें आपको एजी सेंटर स्टेंड फीचर्स देखने को मिल जाता है ये टीबीए स्कूटी जेस्ट वन हंडर टेंड आपको कमपनी का खास इजी सेंटर स्टेंड मिलता है जिसमें लगाने से 30% का मेहनत लगती है इसके अलावा अंदर सीट स्टोरेज भी है ये स्कूटी की सीट के नीचे आपको सामान रखने के लिए काफी जगल देखने को मिलती है और फ्रन्ट गला बॉक्स भी देखने को मिलता है ये मोबाइल का आगे जैसी छोटी-छोटी चीज़ों को रखने के लिए यूज किया जाता है टीविए स्कूटी जेस्ट 110 का आकरशक डिजाइंग डिजाइंग के मामले में स्कूटर काफी जबरदस्थ है यह है एक स्कूटी लूक वाला स्कूटर है इसमें आपको एक बॉर्ड फ्रन्ट शॉप बॉडी पैनल और डुएल टोन सीट ये स्कूटी देखने को जतनी अच्छी है बैठने में उतनी आरामदायग भी है इसकी सीट की उचाए एकदम सही है जिसे लंबे सफर में भी आप पैर दर्ड की समस्या नहीं हूगी साथ इसमें आपको MP Storage Space भी मिलता है जहां आप अपना सामान आसानी से रख सकते हैं तीवी स्कूटी ZEST 110 दमदार Performance और Mileage तीवी स्कूटी ZEST 110 आपको इसमें B6 और 110 CC का येपोर्ट इंजन देखने को मिलता है यह इंजन 8.8 नेनोमीटर का पिक्टार्ट जनरेट करने में सक्षम है और यह 7500 RPM पर 7.75 के यू की पावर जनरेट करता है स्कूटी में लगी अटफी टेकनोलोजी आपको बहतर Mileage और Responsive Acceleration देती है चाहे ट्राफिक में निकलना हूँ या हाईवे पर फर्राटा भरना हूँ TBS या आपके बहतरीन राइडर का अनुभव करता है TBS स्कूटी ZEST 110 की कीमत दोस्तों अगर इसके कीमत की बात करें तो उसकी शुरुआती X शोरून कीमत 75,401 रुपे मिलती है लेकिन आपको इतना पैसा नहीं देना है दोस्तों जी हाँ क्वाय का वेबसाइट पर स्कूटर मातर 33,000 में लिस्ट हुआ है स्कूटी की कंडीशन काफी अच्छी है और अभी तक ये स्कूटर मातर 35,000 किलोमीटर तक चली है और इस स्कूटर को अगर आप लेना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर विक्सित करके ओना से बात कर सकते हैं वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें